तो आज हम यूनिट जो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो है आपके सामने aldehyde, ketone and carboxylic acid. ये यूनिट के अंदर हम अभी एनसीईआरटी लाइन टू लाइन जाएंगे, हर लाइन को समझेंगे, कहाँ से क्वेश्चन आता है, कैसे क्वेश्चन आता है आपको specially for your board exam, और कैसे क्वेश्चन बन गए और कैसे क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद हम इंटेक्स क्वेश्चन एक्सरसाइज भी सॉल्व करेगी, उसके अलग से भी बाद में लेक्चर आएगी, लेकिन फ़िलहाल आपको जो है एनसीईआरटी लाइन टू लाइन चलेगा। शॉर्ट में आप जो पहली बार मेरे लेक्चर पे आ रहे हो तो आपको शॉर्ट में मेरा इंट्रो कर लो कि जो है मैं इंडिया के टॉप मोस्ट ब्रांड, जिसके अंदर ऑलरेडी मैं कंटिन्यू अभी तक पढ़ा ही रहा हूँ और साथ में नंबर ऑफ इंस्टीट्यूट में पढ़ा चुका हूँ। बस ये जो लेक्चर सीरीज़ है उसका मेन फोकस यही है कि आपको एनसीईआरटी में कोई भी जगह प्रॉब्लम ना रहे। बहुत कुछ ऐसा एक्स्ट्रा है जेई नीट, उसके लिए अलग से भी सीरीज़ मिलेगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम aldehyde, ketone and carboxylic acid. तो आप सबको पता ही है क्या aldehyde को जो हम इस तरह लिखते हैं C double bond O H, ठीक है, सी एच ओ को हम aldehyde के नाम से जानते हैं, कीटोन को हम नॉर्मली इस तरह C double bond O carbonyl group and carboxylic acid को सी डबल ओ ओ एच। तो अब तीनों में एक चीज़ कॉमन देखने को मिलेगी आपको, कार्बोनिल ग्रुप। क्या देखने मिलेगा? सी ओ, ठीक है, ये आप तीनों में आपको ये कॉमनली देखने को मिलती है। आप सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर, यही चीज़ यहाँ पे मेंशन है। तो जब भी आपकी नोट बना रहे हो या तो आप हाईलाइट करते हो अपने स्पेशली अपने जो है एनसीईआरटी के अंदर, तो ये सब में कुछ नहीं जाना है आपको, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, यहाँ कुछ भी नहीं है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि हर लाइन पढ़ने बैठते हैं, तो वो ज़रूरी नहीं है बेटा, आपको जो बताए उस पर फोकस करिए। तो देखो सबसे पहले मैंने अभी बता दिया कि यहाँ पर एच आ जाता है तो aldehyde बन जाता है, यहाँ एच की जगह रिप्लेस होकर आर आ गया कार्बोनिल के साथ तो क्या बन जाता है कीटोन, OH आ गया तो कार्बोक्सिलिक एसिड। साथ में कुछ और भी डेरिवेटिव्स है, लाइक इसकी जगह X आ गया तो इसको कहेंगे एसाइल हैलाइड। क्या कहेंगे हम? आपको बहुत सारे रिएक्शन मिलेंगे, C S three C O C L जैसे आगे आ गया था, ठीक है, और बेंजीन के साथ वहाँ पे वो जुड़ गया था तो हमने फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन किया था, मे भी याद हो आपको। और उसकी जगह एन एच टू आ जाता है सपोज, तो उसको कहते हैं amide. C O N H two को क्या कहते हैं बोलो बेटा हम? एमाइड ग्रुप कहते हैं। तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है, ये आपको प्रिपेयर कर लेना है, मतलब पता होना चाहिए, वैसे तो इजी इसमें कुछ याद करने जैसा है ही नहीं। इसके बाद एस्टर भी इसके साथ साथ और भी हमारे जो है कुछ डेरिवेटिव्स बनते हैं, फंक्शनल ग्रुप बनते हैं। जैसे सपोज वहां पर ओ आर आ गया तो बन जाएगा एस्टर, और साथ में और एक ग्रुप जुड़ गया आर सी ओ का, तो वो बन जाता है एसिड एनहाइड्राइड। क्या बन जाता है? और इसकी प्रिपरेशन आगे मैंने बताई थी आपको, मैं भी याद हो तो मैंने ऐसा कहा था कि दो एसिड साथ में मिलते हैं, याद आ रहा है कुछ?
यस। हाँ।
तो क्या कहा था मैंने कि यहां से एच टू रिमूव हो जाता है बेटा, याद आ रहा है, और ये ओ कॉमन चला जाता है, तो जिसको हम ऐसा लिख सकते हैं R C O O common वापस सी ओ आर। तो इसीलिए इसको एनहाइड्राइड कहा, क्योंकि इसमें से पानी रिमूव हो रहा है, वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होता है बेटा, तो इसलिए इसको हम एसिड एनहाइड्राइड के नाम से जानेंगे। क्लियर? यहां से आपके एमसीक्यू बेटा, ये तीनों तीन आपको आने चाहिए, this one two and three, तीनों तीन आपका एमसीक्यू पार्ट है। कैसे एमसीक्यू एग्जाम में आएगा? First of all they ask what is a formula of vanillin, what is a formula of vanillin, तो वो आपको पता होना चाहिए कि बेंजीन के ऊपर सी एच थ्री और यहाँ पे मेटा पोजीशन इसकी कंपैरिजन में ओ सी एच थ्री एंड सामने की साइड ओ एच, जिसको हम क्या कहते हैं, वेनिलिन कहते हैं। और इसी तरह सेलिसाल्डिहाइड, ये तो आगे प्रिपरेशन भी की ली हमने। सिनामाल्डिहाइड, तो ये आपको याद रखना है C H double bond C H C H O, तो तीनों के स्ट्रक्चर याद होने चाहिए। साथ में और भी क्या एमसीक्यू निकलते हैं वो भी हमें देखना है इसमें से कि वेनिलिन हमें कहाँ से मिलता है, वेनिला बीन में से। जैसे हम आइसक्रीम में खाते हैं ना वेनिला फ्लेवर, बहुत सारे फ्लेवर हमें मिलते हैं, तो एक वेनिला फ्लेवर भी आता है। अभी बहुत सारे मार्केट में आ गए फ्लेवर अलग अलग, बनाना फ्लेवर, वो फ्लेवर, ठीक है, बहुत कुछ है। तो वो जो भी फ्लेवर है ना, वो फ्लेवर क्या है? आप सोचोगे कि सर वो तो एक टेस्ट होता है, फ्लेवर होता है, तो फ्लेवर एग्जैक्टली केमिकल ही है ना।
हाँ।
आप बनाना खा रहे हो, ग्रेप्स खा रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, तो उसमें आपको आंखें बंद करके भी ग्रेप्स खाओगे पता चल जाएगा ग्रेप्स है, मैंगो खाओगे पता चल जाएगा मैंगो है, क्योंकि उसमें एक फ्लेवर है। बात समझ में आ रही है? फ्रेगनेंस अलग चीज़ है, फ्लेवर की बात कर रहा हूँ अभी मैं। तो flavour what is this? This is one type of the chemical formula. उस तरह का ही केमिकल फॉर्मूला आर्टिफिशियली लैब में बना देते।
रहते हैं।
बात समझ में आ रही? ओके, तो ये जो है ना वेनिलिन कहाँ से ऑब्टेन होता है? वेनिला बीन में से। क्लियर एकदम? जैसे हम कॉफी है तो कॉफी बीन में से आता है, वो आपको पता है। इसी तरह सेलिसाल्डिहाइड वो मिडो स्वीट में से मिलता है। कहाँ से मिलता है ये याद रखना है, एमसीक्यू इसलिए इसको हाईलाइट करवा रहा हूँ। मिडो स्वीट हम हमारे घर पे ज़्यादातर आप कोई भी जगह जाओगे खाने के बाद देते हैं
हाँ।
वरियाड़ी है ना, वरियाड़ी खादी नहीं खादी?
हाँ हो जाए। हाँ।
हाँ बस वही, ठीक है। और इसी तरह सिनामाल्डिहाइड सिनेमन में से मिलता है हमें, ठीक है, वो जो टच पत्ते जैसे आता है वो सिनेमन। क्लियर? तो ये याद रखना है, सिनेमाल्डिहाइड का कहाँ से सोर्स है, तो सिनेमन में से है बेटा, सैलिसाल्डिहाइड जो है वो मेडोस्वीट में से है, और वेनिलिन वेनिला बीन में से। तो तीनों के स्ट्रक्चर भी याद होने चाहिए, एज वेल एज उसका सोर्स कहाँ से ऑब्टेन करते इनिशियली। बोलो क्लियर?
Yes sir.
यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ से क्वेश्चन थे बेटा, यहाँ से कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। अब next point, common name, alpha beta हिसाब के, फिर आईयूपीसी नाम पे जाएंगे। तो याद रखना, नॉर्मल इसका नाम तो चलो एसिटाल्डिहाइड है, ये बेंजाल्डिहाइड है, ये तो समझ में आया। जहां पर भी aldehyde ग्रुप है उसके जो नेबरिंग कार्बन है उसको अल्फा कार्बन कहेंगे। क्या कहेंगे उसको?
Alpha carbon.
उसके बाजू में बीटा, फिर गामा, फिर थीटा, इस तरह आपका चलता रहेगा। क्लियर? तो ये याद रखना, ये जनरल नेम की बात चल रही है, अल्फा बीटा गामा। तो बीटा पोजीशन पर क्या है, तो क्या कहेंगे? Beta bromo, one two three four carbon.
Beta bromo.
वैसे हम नॉर्मली ब्यूटेन कहते हैं, ब्यूटेनाल, वो आईयूपीसी है। यहां पर आएगा ब्यूटराल्डिहाइड। क्या आएगा?
Butylaldehyde.
ब्यूटराल्डिहाइड। क्या आएगा?
Butylaldehyde. Butyl.
ब्यूटराल्डिहाइड, ब्यूटराल्डिहाइड। क्लियर एकदम? थोड़ा याद रखना पड़ेगा इसको, इसमें कुछ ज्यादा कुछ टफ नहीं है बेटा। चलो और देखते हैं। इसी तरह यहाँ देखिए, ये तो एसीटोन है, एसिटोफिनोन है, ये प्रोपियोफिनोन है, क्योंकि ये तीन कार्बन इसको प्रायोरिटी दी और ये फिनोन बन गया। इसी तरह बेंजोफिनोन है। क्लियर? तो ये आपको जनरली पता ही है आपको। अब आईयूपीसी नेमिंग की बात करते हैं, चलो फटाफट, वैसे आगे सिखा दिया बट एक बार वापस से। दो कार्बन है इथेन, और सीएचओ के पीछे क्या लगेगा? आल। क्या लगेगा बोलो? आल। तो क्या बन जाएगा? Ethanal, ethane plus al, ethanal. अब यहाँ नंबरिंग कहाँ देंगे बोलो? यहाँ नंबर वन देंगे ना, one two three four five six seven. बोलो क्लियर? यस और नो? अब सबसे पहले किसका नाम लिखेंगे? ब्रोमीन का। वाई क्यू?
Alpha beta
Yes, very good. तो फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल, कितने कार्बन है? सेवन।
Seven heptanal.
हेप्टेन प्लस पीछे लगेगा आल, तो क्या बन जाएगा? हेप्टेनाल। एकदम क्लियर?
हाँ sir.
ठीक है। चलो यहां पर इसका नंबर वन आएगा, कीटोन ग्रुप की रिएक्टिविटी ज्यादा होती है, one two three, three methyl cyclo, यह पांच कार्बन इसलिए पेंटेन और कीटोन के पीछे लगेगा ऑन, तो पेंटेनॉन, साइक्लोपेंटेनॉन।
Pentanol. Pentanol.
क्लियर एकदम?
हाँ sir.
साइक्लोहेक्सेन, इसको देखो अलग से है ना बार, इसमें आल नहीं लगेगा, इसको लिखिए, इसके लिए लिखेंगे हम कार्बाल्डिहाइड। क्या लिखेंगे?
Carbon. Carbon.
ये ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पे one two three four five, तो बताइए मुझे यहाँ पे क्या होगा बेटा? पांच कार्बन है इसलिए पेंटेन, सेकंड नंबर पर डबल बॉन्ड इसलिए टू इन और पीछे लगेगा al, pen two enal.
Pentanol.
Very good. चलो यहाँ पर one two three, one number पर पूरी बेंजीन रिंग, उसके ऊपर लाइन, उसको क्या कहते हैं हम? फिनाइल। तो वन फिनाइल, तीन कार्बन इसलिए propane one one.
One.
Very good, ठीक है। चलो इसकी तरह और नेक्स्ट, यहाँ पे बताइए मुझे, वन टू थ्री फोर फाइव। चलो यहाँ पे बोलिए बेटा क्या होगा, थ्री ऑक्सो। आपको क्वेश्चन होगा सर कीटोन नहीं है इसमें ऑक्सो क्यों लगेगा? तो बेटा यहाँ पर सी एच ओ की रिएक्टिविटी ज्यादा है, पीछे नाम जो है ना ये अमिताभ बच्चन जैसा है, हम जहाँ खड़े होते हैं वहीं से लाइन शुरू होती है, तो जिसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी उसी का नाम पीछे आएगा। प्रीफिक्स एंड सफिक्स पता है ना आपको, इलेवेंथ में पढ़ा है।
हाँ सर।
तो कीटोन का ऑन भी लगता है, लेकिन जब वो सेकेंडरी में आता हो तो पीछे लग जाता है ऑक्सो।
ऑक्सो लग जाता है।
उसके लिए क्या लगता है, पूरा टेबल था आपका, एनसीईआरटी बुक में भी दिया है, आपने देखा होगा बेटा, ठीक है।
ऑक्सो।
तो थ्री ऑक्सो, पाँच कार्बन है, one two three four five, तो five, five carbon pentane plus al, pentanal, very good.
पेंटेनल
चलो यहाँ पर, अब यहाँ पे देखोगे आप कैसे करेंगे हम, तो यू जाए या यू जाए, तीन नंबर पर ही आता है कीटोन, तो यहाँ से थ्री फोर फाइव, तो सेकंड नंबर पर मिथाइल है, फोर नंबर पर मिथाइल है, टू फोर डाई मिथाइल, पाँच कार्बन है, pentane three one, very good.
मिथाइल हाँ मिथाइल है। डाई
इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा, one two three four, four nitro benzene, carbaldehyde भी कह सकते हैं, बेंजाल्डिहाइड भी कह सकते हैं।
four nitro benzene
ओके, सेम एस यहाँ पे वन टू थ्री, ये उसके जैसे आया, आगे आ गया एक पॉइंट। तो यहाँ पर सी एच थ्री को हम काउंटिंग में नहीं लेंगे आई यू पी सी में, दो से ज्यादा जब आ जाते हैं, more than two, at that time we do not consider in a counting, counting में लेना नहीं है।
नहीं है।
तो क्या करेंगे, तो देखो इस तरह किया हमने, ठीक है। प्रोपेन वन टू थ्री, तीन बार है, तीन बार इसलिए ट्राई, और सी एच ओ के लिए हमने क्या कहा, कार्बाल्डिहाइड, तो ट्राई कार्बाल्डिहाइड होगा।
प्रोपेन aldehyde.
बोलो क्लियर? ऐसे काउंट मत करना one two three four five, वरना रॉन्ग हो जाएगा। बोलो क्लियर?
Yes sir.
ठीक है एकदम, बोलो समझ में आ गया? ठीक, इसी तरह एक टेबल भी दिया है आपको प्रैक्टिस के लिए, तो इसमें से एक दो और कर लीजिए अभी, चलो फटाफट ये एक तो कर लीजिए, वन टू, जो थोड़े, अ, आपको जल्द, और चलो ये भी कर लीजिए, ये भी कर लीजिए, तीन चार कर लीजिए प्रैक्टिस।
Okay sir.
चलो मैं करवा ही लेता हूँ साथ में। C H two twice C H C H O, क्या होगा बोलो, इसको ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा, देखो C H three C H C H three, और फिर क्या होगा बेटा, दो आ गए और सी एच, ऐसा होगा नहीं होगा?
Yes sir.
अरे यस और नो?
हाँ sir.
तो यहाँ पे one two three, two methyl propanal, very good, right answer.
Two methyl propanol propane propane propanol.
ठीक है, बाकी सब तो इजी हमने प्रैक्टिस कर लिए, फिर भी आपको देख लेने। चलो एक बार ये लास्ट वाला करो ट्राई, ये दो सोचिए,
Two methyl
C H three C H C H three C O
two methyl cyclohexanol.
C H C H three, तो ऐसे स्ट्रक्चर बनेगा बेटा।
हाँ।
देखो इस कार्बन के साथ दो बार सी एच थ्री है, इस कार्बन के साथ दो बार है, तो one two three four five, तो लिख सकते हैं two four di methyl, पाँच कार्बन है, पेंटेन थ्री और बोलो हो गया, यस और नो?
हाँ। दो बार है। Two four nine Four methyl और हाँ सर। हाँ सर।
ठीक है, चलो लास्ट वाला,
तो लास्ट
ये ये वाला किया ना, लास्ट वाला करो, नॉट नहीं है रफ,
उधर उधर पड़ी है।
ले लो इसमें क्या। तो चलो इसका ऐसा होगा बेटा, देखो फोर मिथाइल होगा, यहां से देखो क्या होगा, फोर मिथाइल।
Four methyl. Four methyl.
क्यों यहां से नंबरिंग क्यों किया, रीजन?
क्योंकि उनको लिस्ट लिस्ट नंबर मिल रहा था उसको।
लोएस्ट
यस, सीओ कीटोन की रिएक्टिविटी ज्यादा है compare to methyl and alkene double bond, तो इसको लिस्ट नंबर मिलना चाहिए, तो यहां से हमने स्टार्ट किया बेटा, ओके।
ज़्यादा है। हाँ।
और यहां पर फोर मिथाइल, पांच कार्बन है इसलिए पेंट, देखो पेंट, ठीक है, थर्ड नंबर पर डबल बॉन्ड है, three in to on, बोलो एकदम क्लियर, समझ में आ गया पूरा आईयूपीएसी, यस और नो?
Ten Three. Three. Three Two one. Yes sir. Yes sir.
तो ये हमने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा पूरा का पूरा, आपको समझ में आ गया होगा इसका इंट्रोडक्शन क्या है, कैसे है बेटा।
हाँ।
अब इसका स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनिल ग्रुप के बारे में हम देखेंगे बेटा, स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनिल ग्रुप। यहां से कोई नीट में इतना ज्यादा क्वेश्चन आता नहीं है, मतलब सॉरी आपके बोर्ड में भी, लेकिन फिर भी इसको समझना है। और कभी आ गया तो इतना आसान है कि एक बार पढ़ लिया ना आपने, अभी समझ लिया तो भी आप लिख पाओगे, ठीक है। देखो सीयू का मतलब ऐसा लिख सकते हैं, सी डबल बॉन्ड हो, यस और नो, क्लियर एकदम, बोलो समझ में आया?
हाँ। Yes sir. Yes
इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि ये कार्बन है, ये ऑक्सीजन है, ठीक है। इसको ऐसा लिख सकते फॉर एग्जांपल, इसके ऊपर हम डेल्टा पॉजिटिव, ये डेल्टा नेगेटिव। बोलो क्लियर है ये बात?
ठीक है।
मैं थोड़ा रिवर्स जा रहा हूं, आपको ये पॉइंट नीचे दिया है, बोलो क्लियर। अब इसको हम थोड़ा इमेजनरी मतलब कि क्लाउड वाला स्ट्रक्चर बनाना हो, तो ये डबल बॉन्ड ऐसे तो बनेगा नहीं ना, कैसे बनेगा?
हाँ।
तो आपको पता है कि नॉर्मली ये कार्बन होता है, उसके साथ नॉर्मली ये ऑक्सीजन जुड़ता है, उसके ऊपर की तरफ ये क्लाउड बन जाता है, इसके नीचे की तरफ ये क्लाउड बन जाता है। बोलो क्लियर?
Yes sir.
ये, ये बनता है पाई बॉन्ड। क्या बनता है बोलो?
Five.
मान लो ये सिग्मा है तो ये क्या है, पाई है फॉर एग्जाम्पल, तो ये सिग्मा हो गया, ये पाई हो गया। बोलो एकदम क्लियर, यस और नो?
हाँ सर। हाँ।
और आपको क्वेश्चन होगा सर ये कैसे बना, तो उसके लिए भी हमें पता है ऐसे हम बना सकते हैं, कि नॉर्मली जो है कार्बन ऑक्सीजन, यहाँ पर एक क्लाउड, ये दूसरा क्लाउड, एक इसका क्लाउड, इसका क्लाउड, तो ये क्लाउड जो है आपस में मिल जाते हैं, ठीक है, ओवरलैप, और ये पाई बॉन्ड बना देते हैं ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ।
ओवरलैप
तो ये तीनों के तीनों जो है आप हम कह सकते हैं कि ऐसे 120 डिग्री पर होते हैं। कितने डिग्री पर?
वन ट्वेंटी
120 डिग्री पर आपको अरेंज होता है। तो 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 इमेज बना दो, बात खत्म। लेकिन समझना है, रट्टा नहीं लगाना है कि भाई सी डबल बॉन्ड हो ऐसे होता है, ऐसे करो तो ऐसे होता है। ये कैसे बना? तो सबसे पहले कार्बन के पास जो देखो 1 2 3 तो हो गया, चौथे नंबर का इलेक्ट्रॉन होता है ना, उसको हम दो बार स्प्लिट करते हैं पाई बॉन्ड के लिए। वैसे एक ही है ये, आप ये मत सोचो कि ये दो दो ही ज्वाइन हो रहे, एक ही लेकिन स्प्लिट होता है पाई बॉन्ड के अंदर।
एक ही है।
हमें पता है बेटा ये दोनों जुड़ गए तो ये पाई बॉन्ड हो गए, और इसको हम कह सकते हैं 120 डिग्री। तो यही पूरी चीज हमें थियरी में मेंशन है, यही पूरी चीज थियरी में मेंशन है। कैसे देखते हैं, in carbonyl group sp2 hybridize and form three sigma. कितने सिग्मा हो गए बोलो?
Three sigma.
3 सिग्मा। देखो ये 1 आप देख सकते हो, ये 1 2 और ये 3 और ये पाई बन गया। यहाँ पे भी मेंशन कर सकते हो, ये एक सिग्मा, दूसरा और ये तीसरा और एक पाई बन गया। बोलो क्लियर?
Yes sir.
तो 3 सिग्मा और एक पाई बनता है और sp2 हाइब्रिडाइजेशन होता है। बोलो क्लियर?
Yes sir.
पॉइंट नंबर 1 हो गया, चलो ठीक है। पॉइंट नंबर 2, फोर्थ नंबर का जो इलेक्ट्रॉन होता है वो आपस में ओवरलैप करके कौन सा बॉन्ड बनाता है? पाई बॉन्ड बनाता है।
Pi bond.
तो वही चीज सेकंड पॉइंट है। बोलो clear? P orbital form a pi bond, oxygen overlap with pi orbital oxygen and this form a pi bond. क्या बनाएगा बोलो? पाई बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। तीसरा पॉइंट कि वो एक दूसरे के साथ कितने डिग्री पर अरेंज है?
One
120 डिग्री पर अरेंज होते हैं। खत्म। बोलो समझ में आ गई पूरी थियरी?
yes sir.
बहुत आसान है कि नहीं है?
हाँ।
कैसे याद रखनी बोलो? क्लियर एकदम एकदम डन, एनी डाउट?
हाँ सर। नहीं।
ठीक है। और लास्ट में हम कह सकते हैं कि ये जो है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, इसलिए इंडक्टिव इफेक्ट आपको पता ही है बेटा, वो ज़्यादा पुल करेगा तो ये डेल्टा पार्शियली नेगेटिव, ये पॉजिटिव बन जाता है।
बन जाएगा।
क्लियर एकदम?
हाँ सर।
ठीक है। Write the structure of following compound, इन सबके आपको स्ट्रक्चर बनाने, चलो प्रैक्टिस करो, इन सबके सब स्ट्रक्चर बनाओ।